के मसले पर केंद्र सरकार ने सर्वदलीय बैठक की है और सर्वदलीय बैठक में समाजवादी पार्टी की ओर से राज्यसभा सांसद विशंभर निषाद शामिल हुए हैं। बैठक के बाद हमारे संवाददाता पंकज वानखेड़े ने Vishambhar Prasad Nishad से खास बातचीत की है।
भारत सरकार ने सर्वदलीय बैठक बुलाई थी, उसी बैठक पे आज समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सांसद Vishambhar Prasad Nishad जी मौजूद हैं इस वक्त। सर, क्या हुआ, क्या चर्चा हुई, क्या सरकार ने आपको समझाया रणनीति के बारे में और आपने अपनी क्या बात रखी?
जो अफगानिस्तान में एक ऐसी घटना हुई, Taliban ने कब्जा कर लिया, उस पर सरकार ने आज विपक्षी पार्टियों को बुला करके अपनी स्पष्ट नीति या जो भी उन्होंने काम किए उसके बारे में विदेश सचिव ने पूरा विवरण रखा विपक्ष के सामने और बताया कि हम लोगों ने इतना इतना काम किया, इतने अपने भारतीयों को, अपना दूता दूतावास के अधिकारियों को, सबको लाने का काम किया। वो पूरा डिटेल उन्होंने समझाने का काम किया, बताने का काम किया। और जो हालात हैं, चूँकि पाँच सौ परियोजनाएं करीब हमारे अफगानिस्तान में चल रही हैं, बहुत सा पैसा हम लोगों ने इन्वेस्टमेंट किया है भारत का, तो उसका क्या होगा, यही सब सारी चर्चा रही। और जो लोग अभी फंसे हैं उनके बारे में चर्चा हुई कि उनको कैसे लाएंगे, चूँकि इकतीस तारीख से जब अमेरिका अपनी सेना हटा लेगा वहाँ से एयरपोर्ट से, तो हालात और ख़राब होने की स्थिति है। तो इस पर माननीय विदेश मंत्री जी ने कहा कि हम लोग वॉच कर रहे हैं, देख रहे हैं, जैसी स्थिति हो वैसे करेंगे।
सर, इस बैठक से आप लोग संतुष्ट हैं? क्योंकि जिस तरह से खबरें आ रही, नाराजगी, विपक्ष नाराज नजर आ रहा है, तो क्या आप लोग इस आज की जो बैठक है उससे संतुष्ट नजर आ रहे हैं?
कि संतोष असंतोष का मामला नहीं है, जब पूरे विश्व से जुड़ा हुआ मामला है, एक ऐतिहासिक घटना है, इसमें माननीय प्रधानमंत्री जी को बोलना चाहिए, क्योंकि उनके परिजन, जिनके परिजन अफगानिस्तान फंसे हुए हैं, चाहे दूतावास के अधिकारियों के पर, परिजन हो, चाहे हमारे देश के नागरिकों के परिजन जो इंडिया में रह रहे हैं, वो परेशान हैं। वो चाहते हैं कि ना तो उनसे कोई कनेक्ट हो रहा पा रहा, ना फ़ोन से बात हो पा रही, ना किसी प्रकार का उनका सिचुएशन मिल रहा कि किस स्थिति में है, जिंदा है कि नहीं है। तो देश के प्रधानमंत्री जी को एक बयान आना चाहिए था कि हमारे देश का देशवासी जो भी अफगानिस्तान फंसे हैं उनको हर हालत में सरकार लाने का काम करेगी। एक बयान चला जाता तो थोड़ा लोगों को संतुष्टि हो जाती, ये लोग कह रहे थे।
सर, आप लोगों ने क्या सुझाव दिया?
मैं हम लोगों ने यही सुझाव दिया, लोपी ने यही सुझाव दिया कि माननीय प्रधानमंत्री जी को आना चाहिए था। पहले भी ऐसे वाकयात आए, अटल बिहारी वाजपेयी जी ने सर्वदलीय बैठक बुलाई, मनमोहन सिंह जी ने बुलाई, लेकिन यहाँ इस बार की घटना में जो है प्रधानमंत्री जी नहीं आए, विदेश मंत्री जी को बैठक में बुलाया।
धन्यवाद सर बात करने के लिए। ये थे विशंभर प्रसाद जी, जिन्होंने साफ कहा है कि नाराजगी प्रधानमंत्री मोदी जी को सामने आके बयान देना चाहिए थे या तो सर्वदलीय बैठक में अपना बयान देना चाहिए था। कैमरामैन जुबेर के साथ पंकज वानखड़े, Prime News, नई दिल्ली।